जय हिंद दोस्तों, मैं sub inspector sweta। आज की Video में हम Biology के ऊपर Analysis करेंगे कि 2005 से लेकर 19 तक के पेपर में कैसे क्वेश्चन Biology से बने हैं, या क्वेश्चन बहुत टफ है कि कितना हमको पढ़ना है। Biology आप जानते हैं कितना बड़ा चैप्टर है और कितने लोगों की Biology स्ट्रांग नहीं होती, ये श्योर बात है, सबकी Biology स्ट्रांग नहीं होती। खासतौर जो लोग मैथ से चलते हैं या आर्ट्स से चलते हैं उनकी Biology वीक होती है। तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है क्योंकि क्वेश्चन इतना टफ नहीं बना है Biology से, और 19 में तो ना के बराबर बना है, 19 का जो पेपर लिया गया है। तो Biology को बस आराम से तैयारी कीजिए और कहाँ से करना है उसके बारे में हम Video में बात करेंगे। चलिए अब क्वेश्चन के ऊपर देखते हैं। SI PT 2008 का देखिए क्वेश्चन कैसा आया है। रेशम का उत्पादन रेशम के कीड़े के लार्वा से होता है। जीरो रक्त वर्ग के व्यक्ति सर्वदाता कहलाते हैं। ये रक्त वाला आप जानते हैं, हमेशा पूछ लेता है कितना रक्त कौन, ये सब कौन रक्तदान कर सकता है। तने की कटाई का प्रयोग गन्ना को पुनः लगाने के लिए किया जाता है। नॉर्मल क्वेश्चन है। एड्स का पूर्ण रूप एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है। दूध के फटने पर लैक्टिक एसिड उत्पन्न होता है। संतरे विटामिन का प्रबल स्रोत है। डेंगू बुखार, मलेरिया, फाइलेरियासिस आदि मच्छरों से होने वाले रोग हैं। पालक के पत्ते आयरन के प्रबल स्रोत हैं। दंत क्षय के कारण बैक्टीरिया जनित संक्रमण है। एंटीटॉक्सिन का इंजेक्शन टिटनेस की रोकथाम के लिए किया जाता है। देखें क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन आपको कहाँ मिलेंगे? ये सारे क्वेश्चन आपको सारी किताबें मिल जाएंगे, ल्यूसेंट में मिलेंगे, क्राउन में भी मिलेंगे और स्पीडी जो रेल है उसमें भी मिलेंगे। ठीक है, तो साइंस आप वन लाइनर वहाँ भी कर सकते हैं। वैसे देखा जाए ना, जैसे मेरी तैयारी में देखिए, अगर ल्यूसेंट का लेते हैं कोई सब्जेक्ट ल्यूसेंट का, तो या तो उसके साथ उसकी ऑब्जेक्टिव बनाएं, है ना, तो भी मेरी साइंस अच्छी हो जाएगी। या हम ल्यूसेंट ले और रेलवे का जो किताब आता है रेलवे साइंस का, उसमें जो क्वेश्चन दिया हुआ है ना, जैसे एक जगह पे एक जैसे तीन चार क्वेश्चन दे दिए हुए हैं, जो उसके सेट्स दिए हुए हैं पीछे या आगे जो इकट्ठा करके दिए हुए हैं, ये भी बहुत अच्छे हैं। यहाँ पे भी बहुत अच्छे क्वेश्चन के कलेक्शन किए हुए हैं। तो जब ये, ये हम याद करते हैं ना वन लाइनर की तरह, ये याद करना भी आसान पड़ता है। तो जहाँ पे आपको लगे कि ये चीज़ क्या है समझ में नहीं आ रहा है, तो उस टॉपिक को आप गूगल कीजिए और यूट्यूब पे उसको सीख लीजिए तुरंत। वन दो तीन मिनट का आएगा Video, वहाँ पे उसको समझ लीजिए, या ल्यूसेंट के बुक खोलिए और वहाँ पे उस चीज़ को पढ़ लीजिए। एक क्वेश्चन जब आ रहा है उस चैप्टर में जाके ल्यूसेंट में पढ़ लीजिए, क्योंकि अगर आप चैप्टर वाइज पढ़ेंगे ना तो चैप्टर बहुत बड़े बड़े हैं और Video आपको बहुत ज़्यादा करना पड़ जाएगा। तो यहाँ पे आप क्वेश्चन याद करते जाइए, जहाँ आपको क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहे Biology के वो वाले, तो उसका आप Video देख लीजिए। ऐसे करना आसान पड़ता है और हम जल्दी जल्दी सब कुछ कंप्लीट कर लेते हैं। ठीक है, अब इन्फोर्समेंट SI 2012 का पेपर, भूमि चरों में चीता तीव्रतम स्तनधारी है। फाइकोलॉजी शैवाल का अध्ययन है, तो अध्ययन वाला।
कौन कहाँ से आएगा। विषाणु में कार्बोहाइड्रेट नहीं होता, तो जीवाणु विषाणु वाला चैप्टर, इसके बारे में थोड़ा जान लीजिएगा सही से। बैक्टीरिया, इसमें कवक, ये जो भी होते हैं, कवक जनित रोग, ये सब जो आते हैं क्वेश्चन, वो सब देख लीजिएगा। प्रोटेस्ट्रॉन मादा लिंग हार्मोन है। थायराइड अंतःस्रावी अंग तंत्र का भाग होता है। साल्क टीका पोलियो के लिए होता है। तो ये जो है आपका आविष्कार आविष्कारक वाले में से, तो आविष्कार आविष्कारक में आपको मिल जाएगा वो, ठीक है। वहाँ पे आपको स्पीडी में इसका एक जगह कलेक्शन है, उसको याद कर लीजिएगा। उसको बहुत सिंपली आप ना कोई दिमाग लगाते हुए याद कीजिएगा, क्योंकि हम लोग भी जैसे अपने क्लास में पढ़ाते वक्त ना उस पर कोई पोएम बना दिए या कुछ ऐसे वैसे मजाकिया बात उसमें ऐड कर दिया और बहुत सारे जितने रो दिए ना आराम से याद हो गए। कैरोटीनोइड एक प्रतिजैविक है। मूत्र का पीएच 6.0 होता है, तो वो पीएच वैसे ही केमिस्ट्री का भी हिस्सा है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पाचन तंत्र द्वारा उत्पादित अम्ल है। अच्छी दृष्टि के लिए विटामिन ए आवश्यक है, तो विटामिन चैप्टर हो गया। इससे तो क्वेश्चन रहता है भैया विटामिन से, तो विटामिन चैप्टर अच्छे से देख लीजिएगा। फिर एक्साइज SI PT 2012 का पेपर, पैलियोन्टोलॉजी जीवाश्म का अध्ययन है। सूती रेशा बीज से प्राप्त किया जाता है। वयस्क मनुष्य से रक्त निर्माण लाल अस्थि मज्जा द्वारा होता है, ठीक है। सार्वत्रिक ग्राही रक्त समूह ए बी है, मतलब ए बी सबसे लेने वाला है, तो रक्त वाले चैप्टर में आप देख लीजिएगा। तंबाकू धूम्रपान करना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है क्योंकि इसमें निकोटीन पाया जाता है। कॉमन क्वेश्चन है, सब जानते हैं। प्रोटीन अमीनो अम्ल से बने होते हैं। मनुष्य पेरीफेरा संघ का प्राणी है, ठीक है। SI P T री एग्जाम 2017 का बेरी बेरी विटामिन बी की खुराक में कमी के वजह से होता है। पेसमेकर हृदय से संबंधित है। सूर्य से आती पराबैंगनी किरणों से हमें ओजोन बचाती है, ठीक है। क्वेश्चन देख रहे हैं, टफ लग रहा है, कुछ नहीं है क्वेश्चन, कुछ नहीं। वन लाइनर की तरह आप इस वीडियो में पढ़ लीजिए। किसी ने पूछा था कि इस पीढ़ी का भी तीन हिस्सा बांट दीजिए, उसमें से किसमें पढ़े किसमें नहीं पढ़े। अब वो वन लाइनर जैसा चैप्टर है, उसमें हम क्या बांटे, आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। जो आगे डिटेल करके दिया हुआ है उसी का ना वन लाइनर पीछे बनाया है। और इतना रिपीटेड क्वेश्चन है, वो देखने के लिए भले मोटा ताजा बन गया है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं, ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीटेड है। और जब बार बार टेस्ट में रिपीटेड क्वेश्चन आते हैं ना तो और कंठस्थ होते जाते हैं। तो उसमें का सारा बनाई है, सारा जितना मॉडल सेट दिया हुआ है उसको बना जाइए, बहुत अच्छे क्वेश्चन का कलेक्शन है। और हाँ, वहाँ भी कुछ मिस्टेक है तो ध्यान से, वैसे सारे बुक में मिस्टेक होता है।
वाष्प वायवीय श्वसन उनके लिए ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है। रक्त का आरबीसी शरीर के अंगों को ऑक्सीजन पहुंचाता है। तो ये रक्त वाला चैप्टर में ही डीएनए आरएनए जो आता है सब, ठीक है, ये वो रक्त ओ ए बी या ए बी जो होते हैं वो वाले, और डीएनए आरएनए वाला भी चैप्टर देख लीजिएगा, ठीक है। लीवर पचित भोजन में विषाणु पदार्थों का अवशोषण करते हैं। मूल द्वारा वनस्पति प्रवर्धन आलू में होता है। रक्त का हीमोग्लोबिन शरीर की मांसपेशियों में ऑक्सीजन एकत्रित करता है। आर्किड दूसरे वृक्षों की टहनियों पर वृद्धि करता है। ल्यूस आ, तो वनस्पति चैप्टर में देख लीजिएगा, ठीक है। ये भी वन लाइनर के क्वेश्चन जो दिए हुए ना स्पीडी में, लास्ट वाले दो सौ पैंसठ दो सौ छियासठ वाले से हम देख रहे थे, वहाँ क्वेश्चन इसके दिए हुए हैं पादप वाले में। अच्छा क्वेश्चन का कलेक्शन है वहाँ पे, वो उतना क्वेश्चन भी पढ़ लेंगे ना तो हो जाएगा वो वनस्पति वाला चैप्टर। प्राणी कोशिका में सेल भित्ति कोशिकांग कभी भी नहीं पाई जाती। तो कोशिका में यूकैरियोटिक प्राइकैरियोटिक किसमें क्या पाया जाता है नहीं पाया जाता है वो भी देख लीजिएगा कोशिका चैप्टर। लेकिन वन लाइनर को देखते हुए डिटेल को पढ़िएगा तब पढ़ने में मजा आता है। लेकिन जब आप डिटेल पढ़ते हैं ना तब वन लाइनर आपको नहीं दिखता, लेकिन वन लाइनर पढ़ते हुए डिटेल देखते हैं ना, जो कंप्लीट कर चुके हैं उनके लिए बोल रहे हैं। जिनकी साइंस बहुत वीक है उनको भाई डिटेल पढ़ना है, वीडियो से पढ़ना है, और जिनकी साइंस थोड़ी अच्छी है तो वन लाइनर करते हुए डिटेल देखेंगे तो उनको ज़्यादा अच्छे से याद होगा वो। मानव के कायिक कोशिका में गुणसूत्र छियालीस होते हैं। पैरामीशियम में कसाव पाया जाता है। क्वेश्चन का कुछ भी खास लेवल नहीं है। चलिए एस I P T 2018 का फर्स्ट सीडिंग। पौधे मिट्टी में घुले हुए नाइट्रेट को अवशोषित करते हैं तथा उन्हें प्रोटीन में परिवर्तित कर देते हैं। हवा में परागकण को वायु परागकण कहते हैं। कीटवंश से होने वाली खुजली फॉर्मिक अम्ल के कारण होती है। चींटी। विटामिन के रक्त का थक्का बनाने में आवश्यक है, कॉमन बात है। साइनोबैक्टीरिया परितंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं क्योंकि वे वायुमंडलीय नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करते हैं। वसा के, ये 2018 का सेकंड सीटिंग का क्वेश्चन है। वसा के पाचन के लिए पायसीकरण और वसा में विलय होने वाले विटामिनों का अवशोषण करना मानव शरीर में पित्तरस का कार्य करता है। तो मानव शरीर का कुछ वही लीवर किडनी ये जो चैप्टर पीछे दिया हुआ है एक जगह, तो वहाँ पर आप देख लीजिएगा ल्यूसेंट में, ठीक है, तब समझ में आएगा अच्छे से। आ, इसका वीडियो क्लिप भी देख लीजिएगा फिगर के द्वारा, ठीक है, तो और अच्छा समझ में आएगा। एक परितंत्र में कवक और जीवाणु अपघटक होते हैं। जीन अनुवांशिक होता है। एक पारितंत्र में किस्टोन जाति का तात्पर्य है एक जाति जो समुदाय में निम्न प्रचुरता से रहती है परंतु समुदाय संरचना और कार्य में बड़ा प्रभाव लाती है। पारितंत्र चैप्टर है।
मानव प्रजनन में निषेचन आरंभ करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला पदार्थ फर्टिलिजिन का श्वसन परिपक्व अंड में होता है। तो मानव शरीर वाला चैप्टर हो गया। जीवों के द्विमानाम पत्ती के दो घटक वंश नाम और जाति विशेषण होते हैं। खोज इसका लीनियस किए थे, ये ल्यूसेंट के शुरुआती चैप्टर में ही आपको मिल जाएगा। मानव शरीर में पेशियों की हड्डियों से जोड़ने वाली संरचना को टेंडन कहते हैं। मोनेरा में केंद्रक झिल्ली नहीं होता, तो मोनेरा प्रोटिस्टा जो है जीव जगत बांटा गया है उसको देख लीजिएगा, वन लाइनर की तरह क्वेश्चन उसमें दिया हुआ है। इसमें प्राकृतिक यूकैरियोटिक वाला संग जुड़ा होता है। एच वन एन वन विषाणु द्वारा होता है। मधुमक्खी का विष प्रोटीन है। तो बीमारी देख लीजिएगा चैप्टर, भाई बीमारी किससे क्या होता है, किसकी कमी से क्या होता है। स्वर्णिम क्रांति उद्यान कृषि से संबंधित है। क्षय रोग जीवाणु के कारण होता है। कोया पेय कैफीन में पाई जाती है। दुधारू पशुओं में कैल्शियम की कमी के कारण मिल्क फीवर होता है। एड्रेनालिन गुस्सा, डर, एस्ट्रोजन महिलाएं, इंसुलिन, ग्लूकोज, फेरोमोन्स साथी आकर्षित करना, गंध ग्रहण करने के माध्यम से, ये मिलान करने के लिए दिया हुआ है। मानव शरीर में पिट्यूटरी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन का उत्पादन करती है। इस सारा पीडीएफ हम अपने टेलीग्राम ग्रुप पे दे देंगे। टेलीग्राम ग्रुप आपको पता ही होगा, SI sweta है, ठीक है, उस पर जाके आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। अब स्टेनो असिस्टेंट का जो पेपर है, देखा जाए जो दरोगा का पेपर बना है ना, बिहार दरोगा का डायरेक्ट, तो वहाँ पे biology के क्वेश्चन के लेवल उतने अपर नहीं गए हैं। स्टेनो इन्फोर्समेंट में, एक्साइज में थोड़ा गए हैं और ज़्यादा दिए भी गए हैं, ठीक है। कार्बन मोनोऑक्साइड रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को प्रभावित करना है, स्टेनो का पेपर है। मानव के पाचन तंत्र में पाचन की प्रक्रिया मुख्य गुहिका के से प्रारंभ होती है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हमारे शरीर में पाचन क्रिया में सहायक है। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स नामक रोग होते हैं, विटामिन वाले चैप्टर। क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण पौधों का रंग हरा होता है, तो पादप चैप्टर लिखेंगे नहीं, ठीक है। ये भी क्वेश्चन ज़्यादा टफ नहीं पूछा है क्लोरोफिल के कारण, देख रहे हैं। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राम मस्तिष्क की निगरानी के लिए उपयोग होता है। शरीर का तापक्रम हाइपोथैलेमस नियंत्रित करता है, मानव शरीर चैप्टर। मानव शरीर में 70% तक पानी होता है। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका की शक्ति स्रोत है। एड्स विषाणु के कारण होते हैं और ट्राइग्लिसराइड वसा है। कुछ क्वेश्चन है थोड़ा सा जिसको देखना पड़ेगा, लेकिन इतने भी टफ नहीं है। अगर आप इससे देख लेते हैं तो सारे क्वेश्चन लगभग वहाँ से आ जाते हैं। इतना biology को अंतर तक नहीं पढ़ने का काम है, जो जो चैप्टर लगभग दिए हुए हैं वहाँ से आपको अच्छे से पढ़ना है।
एक्साइज पीटी का क्वेश्चन देखिए, गर्भ में पल रहे बच्चे को पोषण प्लेसेंटा के माध्यम से प्राप्त होता है। एस्बेसिस अम्ल पौधे में वृद्धि हार्मोन है। घास हिरण सेड़ खाद श्रृंखला का निर्माण करता है। SI P T 2019 का पेपर फर्स्ट सीटिंग, देखिए क्वेश्चन लेवल ये रहा 19 का पेपर कैसा पूछा है, इस पे ध्यान दीजिएगा। निमारी गाय की एक नस्ल है, तो वो नस्ल वाला चैप्टर ये भी आपको ऐसा स्पीडी वाले में दिया हुआ है, वन लाइनर की तरह लूसेंट में भी दिया हुआ है। आहार नाल की सबसे बाहरी परत सिरोसा कहलाती है। वर्तिकाग्र, वर्तिका और परागकोश फूल के प्रजनन अंग है। पादा चैप्टर। शुक्रवाहिका मादा प्रजनन तंत्र का भाग नहीं है। मनुष्य के शरीर में पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है। मानव वाले चैप्टर। मानव शरीर की फुसफुस ध्वनि ऑक्सीजन रहित रक्त ले जाती है। भाई हृदय वाले चैप्टर से है वो, तो नॉर्मली क्वेश्चन नहीं बनता है, हृदय टू शरीर और शरीर टू हृदय, तो सीरा धमनी कौन होगी। अब 2019 का सेकंड सिटिंग का पेपर, दो क्वेश्चन आया मात्र। क्लोरोफाइसी के सदस्य को सामान्यतः हरी शैवाल कहते हैं। एंटेसिफाइड मिशन इंद्रधनुष का संबंध टीकाकरण से है। लगभग ये क्वेश्चन नहीं बनता है, ये करंट का हिस्सा हो गया, मात्र एक क्वेश्चन मान लीजिए तो Biology से है। तो जो 19 में जो पेपर बने हैं ना एक्साइज का और SI का, उसमें क्वेश्चन के लेवल टफ नहीं बने हैं। स्टेनो और इन्फोर्समेंट का जो पेपर बना है ना, वहाँ पे Biology के बहुत सारे कलेक्शन को डाला गया है। और एक बात और हम नोटिस किए, 2019 का जो पेपर बना है ना, वहाँ केमिस्ट्री और Biology दोनों को बहुत कम कर दिया गया है, फिजिक्स को उठाया गया है। और देखा जाए तो सबसे बेस्ट सब्जेक्ट तो ये होता है फिजिक्स, फिजिक्स को उठाया गया। फिजिक्स में क्या कैसे पूछा है इसके बारे में मैंने वीडियो आपको दे दिया है कि हाँ फिजिक्स का लेवल क्या है। केमिस्ट्री पे भी मैंने वीडियो दिया है, Biology पे आज मैंने अपना वीडियो बना ही लिया। तो बस ये तीनों को आप देख लीजिए और तब आपको समझ में आएगा ना कि भाई साइंस में कुछ है नहीं, ज़्यादा लेवल तक हाई नहीं पढ़ना है, बस सही तरीके से क्वेश्चन को कलेक्शन करना है, जिसको आप रेलवे साइंस से भी कर सकते हैं, ल्यूसेंट से भी कर सकते हैं, वर्णमाल से भी कर सकते हैं, किसी एक से कीजिए, ठीक है। साइंस को ज़्यादा जगह करने की जरूरत नहीं है, किसी एक से कीजिए। यहाँ वन लाइनर का क्वेश्चन देखिए, जब वो क्वेश्चन अटकता है तो वीडियो देखिए, वीडियो में ना समझ में आए बुक देखिए, ठीक है। लेकिन देखिए इसको, इसमें क्वेश्चन अच्छे दिए हुए हैं, याद भी हो जाने हैं, समझ में भी आ जाता है अगर आपकी थोड़ी साइंस अच्छी है तो। अब वीक है तो भाई वीडियो से अपनी साइंस को स्ट्रांग बनाइए। पहले इन सब चैप्टर को जहाँ से क्वेश्चन बन रहे हैं, अगर क्वेश्चन साइंस में 20 आते हैं तो मैंने जिस जिस चैप्टर का नाम लिया है ना, पहले उसको कंप्लीट कीजिए, वहाँ से लगभग 15 आ जाने हैं, क्योंकि हम लेवल वही है ना पूछने का, तो जो जो चैप्टर बताए हैं उससे लगभग 15 क्वेश्चन आने हैं, 5 अगर देगा तो उससे नहीं देगा। तो आप सोचिए उससे आप 15 कंप्लीट करते हैं, 5 छोड़ते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। Geography पे भी जो मैंने बताया कि 15 क्वेश्चन आता है Geography से, तो लगभग उसमें से 12 आ जाने, 3 छूटेंगे उस चैप्टर से। जितना मैंने वीडियो दिया है पहले उस चैप्टर को क्लियर कीजिए, क्योंकि वहाँ से क्वेश्चन आने हैं और वहाँ से लगभग सबको देखेंगे ना तो 70 वहाँ से बन जाएंगे।
सेवेंटी या एटी बन सकते हैं, बीस तीस क्वेश्चन आउटर जाएंगे तो भी तो आपका सेवेंटी तैयारी हो गया, सेवेंटी एटी तैयारी। अगर ये कंफर्म बना लेते हैं, अब तो हम अपने से सोच रहे हैं कि क्या जाने कुछ आउटर दे सकता है, अगर इसी ऑर्डर में दे दिया तो आराम से नाइन्टी भी जा सकता है। तो पहले इतना क्लियर करके अपने आप को निश्चिंत कीजिए, उसके बाद कुछ इसमें ऐड कीजिए, तो आप एकदम फ्रीली होते जाएंगे और तैयारी कंप्लीट होती जाएगी। भाई साइंस का biology का इतना चैप्टर, यहाँ से मेरे आने वाले हैं आठ दस क्वेश्चन, यहाँ से मेरे हो गए क्लियर, तो सौ में से दस क्लियर, नाइन्टी और बचा। डिपार्टमेंट क्लियर करते जाइए और निश्चिंत होते जाइए। एग्ज़ाम कुछ ही नहीं है, एग्ज़ाम सिर्फ डर है। आप जो टेस्ट देते हैं उसमें आप अपना इम्प्रूवमेंट कीजिए। वहाँ अगर टफ क्वेश्चन आते हैं उस पर माथा अपना मत फोड़िए, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है, वो टफ क्वेश्चन थोड़ा डरा देते हैं और पूरी तैयारी को कचरा कर देते हैं। छूट रहा है छूट रहा है कोई बात नहीं है, जो मेरा कंफर्म है कि मेरा इतना चैप्टर मेरा कंप्लीट है, यहाँ मेरा एक भी नहीं गड़बड़ होता है, तो उसको कंप्लीट रखिए, उसको मत ख़राब कीजिए, ठीक है। समय मिले तो ऐड कीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए। भाई अपना कट ऑफ हमारा सेवेंटी एटी ही ना देना है, उतना देंगे आराम से रिजल्ट बन जाना है। और एक बात और, एग्जामिनर का मूड कहा जाता है लड़कियों को थर्टी फाइव परसेंट पे <laughs> उठा लिया जाता है। तीन बार मैंने पेपर दिया है, तीनों बार मैंने क्वालिफाई किया है पीटी, ठीक है, लेकिन रिज़ल्ट अच्छा ही देकर, ठीक है, कम रिजल्ट पे नहीं। मेरी सिस्टर भी दी थी तो उनका नहीं हो पाया था, जबकि वो भी कट ऑफ से तो काफ़ी अच्छा दी थी, तो भी नहीं हो पाया। यानी क्या है, कहने के लिए कुछ और है, होता कुछ और है। तो उस बात पे ना जाइए कि कट ऑफ कैसा जा रहा है, कट ऑफ कितना उठेगा, ये ये मैटर नहीं करता। आपको ज़्यादा पेपर में रिजल्ट देना ही होगा, ठीक है। अगर उठाता है बीस गुना पूरे लोगों से, दो हज़ार अगर लोग सेलेक्टेड होते हैं उसका बीस गुना उठाएगा, तो बीस गुना रिजल्ट में ही तो जो आए होंगे नंबर ज़्यादा उन्हीं को ना उठाएगा। कॉमन बात है, कहने के लिए कट ऑफ को डाउन रखा जाता है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं। आप मेहनत कीजिए, रिजल्ट अपना दीजिए। पहले जितना मैंने वीडियो में बताया है कि इस इस चैप्टर को कंप्लीट कीजिए, वहाँ से अपने आप को सेवेंटी एटी परसेंट कंप्लीट कीजिए, उसके बाद ऐड कीजिएगा। अभी बहुत टाइम है, जनवरी तक पेपर जा सकता है, आराम से तैयार कीजिए। और भी कोई डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।